हम आपको बताएंगे कि आज नीमच मंडी में लेस्वन का भाव क्या देखने को मिला है लेस्वन के बजार में कितनी मंदी तेजी देखने को मिल रही है ये सब जानने की कोशिश करेंगे तो आपको बता दें कि आज निमच मंडी में लेसुन किया जो बजार है ठीक ठागी देखने को मिल रहा है ना जादा मंदी रही है ना जादा तेजी यह सब बात करें अगर क्वालिटी अनुसर भाव की तो नया देशी क्वालिटी का लेसुन का भाव नीचे में 900 रुपे से लेकर उपर में 3300 रुपे प्रती कुंडल तक देखने को मिला है आज निमच मंडी के अंदर इसके साथ बात करें अगर जीटू क्वालिटी की तो जीटू क्वालिटी लेसुन का भाव 2000 से लेकर 3000 रुपे प्रती कुंडल तक बिकता नजर आया है और जो नया उटी क्वालिटी का लेसुन है आज नीमच मंडी में 2000 से लेकर उपर में 4000 रुपे प्रती कुंडल तक बि और जो देशी लेस्वन का फूल गूला माल होता है उसका भाव 1.400 से लेकर 2.000 रुपे तक देखने को मिला वहीं देशी लड्डू क्वालिटी लेसुन एक हजार से लेकर चौदासू रुपे तक बिखता नजर आया और जो मीडियम क्वालिटी होती है लेसुन की देशी माल की उसका rate आटसू रुपे से लेकर 1000 रुपे प्रती क्विंडल तक देखने को मिला है और जो देशी क्वालिटी का हलका लेसून होता है उसका भाव 200 रुपे से लेकर 500 रुपे प्रती क्विंडल रहा ये से बात करें अगर अब उटी क्वालिटी की तो उटी quality की box quality का lesson, 34,000 से लेकर 4000 रुपे प्रती कुंटल तक देखने को मिला और जो ऊटी lesson full गोला माल है, उसका दाउ 2000 से लेकर 2500 रुपे रहा उटी lesson full गोला का दाउ नीचे में 2000, तो वहीं उपर में 2500 रुपे प्रती कोंटल देखने को मिला है आज नीमच मंडी के अंदर वहीं उटी लेसुन लड़ू क्वालिटी का भाव 1500 से लेकर 2000 रुपे रहा और जो मीडियम क्वालिटी होती है उटी लेसुन की उसका दाम 1200 से लेकर 1600 रुपे रहा और उटी लेसुन क्वालिटी का नहीं जादा मंदी देखने को मिल नहीं जादा तेजी झाल